गुजरात राज्य के विविध जिलाओं में घूमकर एक व्यक्ति उसके आदमियों के पास से कार चोरी करवाता था, जिसको पारडी पुलिस ने पारडी हाईवे से हिरासत में लिया था, जिसकी खबर वलसाड और वापी की स्पेशल ऑपरेशन ग्रुप की टीम को मिली थी, जिसके बाद वॉच बिठाकर उस व्यक्ति को धरदबोचा था। पारडी हाईवे से मिश्रीमल केशाराम कालर रबारी जो हाल सूरत कामरेज स्थित आराधना सोसायटी में रहता था, जब वह स्विफ्ट कार नंबर GJ 05 JE 8356 में पारडी से वापी की ओर जा रहा था कि तभी पारडी पुलिस ने उसे रोककर जब कार के जरूरी डॉक्यूमेंट्स मांगे थे जो उसके पास नहीं मिले थे। पुलिस की अधिक जांच करने पर उन्हें पता चला कि स्विफ्ट कार चोरी की है। पारडी पुलिस ने तुरंत ही मिश्रीमल को भारत संहिता की धारा 41 (1) D के तहत कार को जब्त कर उसे गिरफ्तार कर पारडी पुलिस स्टेशन ले आई थी। पुलिस ने जब मिश्रीमल की सख्ती से पूछताछ की तभी उसने बताया था कि वह अपने तीन मित्र सुनील केशाराम जाणी, जगदीश उर्फ JD सोनाराम बिश्नोई और लाधुराम बिश्नोई जो राजस्थान के जालोर के आरना तालुका में आए एक गांव में रहते हैं, उनके साथ सितंबर माह में पारडी आए थे। जिसके बाद उन लोगों ने पारडी के जेबुनिसा कॉम्प्लेक्स से स्कॉर्पियो कार नंबर GJ 15 CH 5805 की चोरी की थी, जिस चोरी की समग्र घटना सीसीटीवी कैमरे में कैद भी हुई थी। इसके अलावा सूरत से पारडी कार चोरी करने के लिए सूरत के नाना वराछा के सोसियो सर्कल के पास से एक वरना कार की भी चोरी करने का मिश्रीमल ने कबूल किया था। दोनों ही चुराई हुई स्कॉर्पियो और वरना कार हाल राजस्थान में होने का और उसके मित्र भी राजस्थान में होने का मिश्रीमल ने बताया था। पारडी पुलिस ने मिश्रीमल को कोर्ट में पेश कर छह दिनों के रिमांड लिए हैं। फिलहाल वलसाड की LCB team पारडी पुलिस टीम के साथ मिलकर इस मामले में जांच कर रही है और कार एवं बाकी के आरोपियों को पकड़ने की कार्यवाही शुरू की है।